यदि हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक, शेयर एंड कमेंट करिए।
हेलो बच्चों, आज हम लेके आए हैं सरल आवर्त गति के चैप्टर से एक प्रूविंग को। यह प्रूविंग आपके स्क्रीन पर है, पढ़िए बच्चों क्या कह रहा है। एम द्रव्यमान की एक वस्तु सरल आवर्त गति कर रही है। यह दिखाइए कि वस्तु का जो संपूर्ण औसत ऊर्जा मतलब गतिज ऊर्जा और स्थिति ऊर्जा मतलब टोटल ऊर्जा जो है वो एक बटे दो एम ओमेगा स्क्वायर और ए स्क्वायर के बराबर होती है। तो बच्चों यहाँ जो कैपिटल ए है वो स्मॉल ए भी आप मान सकते हैं या कैपिटल ए भी आयाम है तो इसे आप मान सकते हैं। चलिए बच्चों, आयाम को कैपिटल ए माना गया। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे सरल आवर्त गति के समीकरण से, ठीक बच्चों, या सरल आवर्त गति के समीकरण से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो लिखेंगे हम सरल आवर्त गति के समीकरण, y बराबर a साइन ओमेगा टी, ठीक है। और आपको इसके वेग का और त्वरण का फार्मूला हमने लिखवा दिया है। वेग क्या होता है बेटा, इसका प्रूफ भी करा दिया है। V बराबर ओमेगा रूट के अंदर A square minus Y square, और त्वरण का फार्मूला भी बता दिया है, ओमेगा बराबर minus omega square Y square Y. ये दो फार्मूले हमने आपको बता चुके हैं, ठीक है। अब क्या करना है इसके बाद, अब हम निकालेंगे बल, प्रत्यानयन बल। कौन सा बल बच्चों? प्रत्यानयन बल। एफ बराबर एम अल्फा, ये होगा एफ बराबर एम अल्फा। अल्फा काम कौन कर रहा है? Minus omega square Y. F बराबर minus M omega square Y, ये हमें क्या मिल गया? एफ, ठीक बच्चों। अब बताइए हमें निकालना है कार्य, ठीक बेटा, कैसा कार्य? सूक्ष्म कार्य, ठीक बेटा, अनंत सूक्ष्म, ठीक है, जो अनंत सूक्ष्म में किया गया जो कुल कार्य है वो हमें ज्ञात करना है, ठीक है। डी वाई के लिए अनंत सूक्ष्म विस्थापन, विस्थापन में जो हम डी वाई मान लें, में किया गया कार्य, में किया गया कार्य फार्मूला क्या होता है? डब्लू डी डब्लू बराबर माइनस डी वाई। तो बच्चों एफ का मान रखो, डी डब्लू बराबर एफ की वैल्यू ये है minus M omega square Y D Y. अब आपको पता है एक तरफ से डी हटाएंगे, इधर इंटीग्रेशन बनाएंगे, minus minus plus M omega square Y D Y. प्रारंभिक में बेटा समय जीरो था, बाद में डिस्प्लेसमेंट जो वाई के साथ वही यहाँ लिख देना। अब डी के साथ जो वाई है उसी को रोको, बाकी सबको बाहर कर दो। तो क्या आ जाएगा बच्चों यहाँ पर? अब इसके बाद बच्चों क्या करेंगे, एम ओमेगा स्क्वायर को बाहर ले लेंगे, वाई डी वाई जीरो से वाई। अब हम क्या करेंगे यहाँ पर, डब्लू बराबर एम ओमेगा स्क्वायर, अब इसका इंटीग्रेशन करेंगे, एक पावर में जोड़ेंगे उसी से भाग देंगे, तो वाई में एक जोड़ेंगे दो होगा, उसी से हम भाग दे देंगे और लिमिट अप्लाई कर देंगे जीरो से वाई। आपको पता ही कार्य ही ऊर्जा होता है, कार्य ही स्थिति ऊर्जा होता है ना। अब एक काम करेंगे हम, जो कार्य है वैसी को हम यू लिखेंगे, ठीक है। तो यू बराबर मेरा क्या आएगा, एम ओमेगा स्क्वायर बटे दो, बाहर निकाल दिया, एक बार लिमिट अप्लाई करेंगे, वाई स्क्वायर माइनस जीरो का स्क्वायर। अब आप बताइए बेटा क्या आएगा, यू बराबर एक बटे दो M omega square Y square. तो बच्चों ये क्या हो गया, वाई स्क्वायर है, ये हमें मिल गया यू। क्या मिल गया, यू। अब हमें क्या चाहिए, अब हमें चाहिए गतिज ऊर्जा। क्या चाहिए, गतिज ऊर्जा। याद रखना बच्चों, कार्य ही स्थिति ऊर्जा होता है, ठीक है। गति ऊर्जा फार्मूला होता है एक बटे दो एम वी स्क्वायर, वी का मान रखने पर आइए रखते हैं, एम वी का मान ये निकाल रहा है, स्क्वायर करो इसका बेटा ओमेगा स्क्वायर, और रूट का स्क्वायर करोगे तो आएगा A square minus Y square, ठीक है। ये हमको मिल गया गति ऊर्जा, ये वी की वैल्यू रख दिया, इसका स्क्वायर करेंगे ओमेगा स्क्वायर, रूट का स्क्वायर करेंगे रूट गायब हो जाएगा। अब लिखेंगे कुल ऊर्जा, किसका फार्मूला लगाएंगे बेटा, कुल ऊर्जा का फार्मूला होता है ई बराबर यू प्लस के। क्या होता है बच्चों, ई बराबर यू, यू का मान एक बटे दो M omega square Y square plus K की वैल्यू एक बटे दो M omega square A square minus Y square. क्या कॉमन है बच्चों पूरे से? एक बटे दो एम ओमेगा स्क्वायर कॉमन कर लेंगे तो आएगा Y square plus A square minus Y square. अब बच्चों ये वाई स्क्वायर से वाई स्क्वायर कैंसिल, तो ई बराबर क्या आ जाएगा? एक बटे दो M omega square A square आ गया बच्चों। ये हमें प्रूव करना था। अब सबका नाम भी जान सकते हैं आप। एम क्या है? द्रव्यमान। ठीक बच्चों, ई क्या है? ऊर्जा, कुल ऊर्जा। ठीक बच्चों, और अगर आप जानना चाहें तो नीचे हम लिख दे रहे हैं कुछ। ठीक है, ओमेगा क्या है? कोणीय वेग। ठीक है, उसके बाद वाई क्या है? विस्थापन। वाई क्या बच्चों? विस्थापन। और ये क्या है? आयाम। ठीक है, ये सब नाम आप लोग नोट कर लेना।